सब के रखवारे बनते हैं ऐसे नहीं जैसे शास्त्रों में कहते आए हैं कभी उसका रखवारा बना कभी उसका बना ये अवतार लेकर के उसकी रिख्या की ये अवतार लेकर के उसकी रिख्या की तो अवतार भी कहीं और रिख्या भी कभी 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 सत्य युग में तो कभी तरेता में द्वापर सभी जगा ले गए है पर अंतु ऐसे नहीं रख्या की जरूरत भी तभी है जबकि हम पूरण जरावट में आ चुकते हैं तो हम पूरे गिरते हैं तभी तो आकर करके चराते हैं अगर अब यहमारा घरनाई शुरू तो वो कभी तो है न टाइम है ऐसे तो नहीं है न उसका भी टाइम है गिरने का भी अपना टाइम है तो आप उरसे ले करके एककल है युग तक गिरनाई है यह भी ड्रामा का है समझते हैं इसे पर कई मूझते हैं समझते हैं गिरनाई है तो फिर तो आपना दो कुछ नहीं भुआ नहीं, पर अन्तु नहीं, ये भी ड्रामा भी समझना है, फिर ये भी समझना है कि हाँ, उस गिरावट से चरहने का भी time है, और बाप आ करकर के चरहने की बल जो है न, वो देता है, तो ये बात ने समझने की है, गरना ही है तो उसका मतलब गरना ही है ये भी तो नहीं है ना चरना है तो उसका मतलब अपने आप ही चर जाएंगे नहीं चरना है उसका टाइम है और चराने वाला भी आकर करके चराती है परंतु वो भी हमारे से पुर्शारत करा के चराती है तो हमको अपने पुर्षारत से चरणा हो गया, अभी ये चीज फिर समझना कहीं इसमें मुझते हैं, तो पुर्षारत की क्या बात रही जब इस घरना ही है, चरना ही है, ये बना बना पड़ा है तो आमको गरने ही दो, जब चरना होंगा तो चड़ी जाएंगे अपने आप, फिर मनस की क्या बात है, तो इसलिए पर कई पुर्शारत को नहीं लेती, पर इसी बात भी मुझ जाती है, अभी मुझने की बात नहीं है, ये समझना है, भले जिरने चरने, उतर्तिकला, चर्तिक का बना बनाया ड्रामा है, परन्तु चरने का भी जैसा नेम होंगा, वैसे चड़ेंगे न, नेम है, अपने की ये कर्मों से चरना, गिरने का भी नेम तो यही है, अपने की ये कर्मों से गिरते हैं, कोई ऐसे थोड़े हैं कि अपने आप, हमारे कर्म से ही तो हम गिरते हैं, responsibility फिर हमारे कर्म पर आती है न तो भूलते हैं अब आपको भूलते हैं विकारों में गिरते हैं तो गिरते हैं अगर विकारों में नहीं गिरते तो नहीं गिरते तो देखो ये point रखी ड्रामा में भी ये रखी हुई है नेम में भी ये पॉइंट रखी हुई है, कि विकारों के कारण गड़े, कारण कौन सा बही गड़े क्यों, ऐसे ही तो मुफत में नहीं गड़ पड़े नहीं, अच्छे थे और गड़ गड़े, नहीं, विकारों के कारण गड़े, विकार आये तब गड़े, तो देखो देव वाममार्ग भी है, वाममार्ग का मतलब ही है, कि देवताय जब फिर विकार में गिरे हैं, पर तु जब गिरे तभी देवता थोड़ी थे, तभी तो देवता नहीं थे, गिरे दोशको, तो ऐसे भी कि देवताय गिरे, नहीं तभी देवता थे ही नहीं, देवता थे ही नहीं, तो फिर विकारी दुन्या का टाइम भी आया, फिर उनों में विकार परवेश होने लगी, तो फिर उस समय तो विकारी हुए न, उस समय देवता थोड़ी कहेंगे, नहीं, इसलिए विचारे कहीं समझें, इसका चित्र भी रखते हैं, वो जगनात यहां कहां है, बाबा बतला कि उनके देवारों में, मंदर के, बाहर देवारों में, बहुत देवताओं के गंदे गंदे चित्र दिखलाए हुए हैं, कि देवताओं वाम मार्ग में जब गए हैं, तो वाम मार्ग का चित्र दिखलाए हैं, शकल देवता की और विकारों में चल पड़ी है, तो वो विक और उपर कलंक लगा दिया, इसलिए सन्यासी आदू समझते हैं कि ये देवता का ये सुख भी विश्टा समान है, ऐसे इसे कह देते हैं, जो हो समझते हैं कि देवता कहीं समझते हैं, बई देवता पद, ये कोई बड़ी बात थोड़ी है, देवता भी गिड़े, ये क्या वो हो जोती जोत में समाना, पर ऊपद जाना, वो समझते हैं, वो उची स्टेज है, आप Living Dayal Is 113, वो समझते हैं, अरभ देवता पद थोटा न की दूनिया है, तो देवता है, प्र जब येतीम आता है, तो आ वही आत्मा है, वही आत्मा जनम लेती लेती, एक प्र रजों म में भी तो वो ही आती है, तो जब रजो शुरू होता है, सतो परधान और सतो पूरा होता है, तो फिर रजो आता है, तो फिर उस ताइम पर पुरा, उसी समय तो वो देवतार नहीं रहे, फिर विकार का परवेश्वा, तो फिर विकारी रही, फिर वो ही जो निर्विकारी रा फिर वो चलता है, तो इसी तरह ऐसे बाब बैठके समझ जाते हैं, तो फिर जबी विकारों से भी गिरते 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 हैं, नीचे चल परते हैं, तभी फिरा मैं आता हूँ और आकर करते हैं, फिर फिर पूचा उठाता हूँ, तो ये ड्रामा कैसे बना हुआ है, नंबर वा सभी बातों को उनको भी समझना है और फिर नेम को भी समझना है बना-बनाया को भी समझना है पर तुम बना-बनाया भी नेमों से कानून से, काईदों से बना हुआ है उस काईदों को भी समझना है ऐसे नहीं है बस चर्ति कला है तो अपने चर जाएंगे उतर से चलेंगे, नहीं, उतर ते भी अपने कर्मों से ही, रखा तो वही है, तो विकार में गिरे, तब ही गिरे, कारण तो देखो निकलाया ना, पर अधु आज जानते हैं कि विकारों का भी ताइंग है, विकार नहीं होता, तो निर विकारी शब्द नहीं आता, कंट्रास्ट में, दो रात नहीं होती, तो दिन कैसे कहते, दिन है तभी रात कहते, तो दो नहीं है, तो ये सबी चीज़ें जानते हैं, ये सबी चीज़ें को समझने का है, इसलिए ये खेल कैसा है, बना हुआ आपकिस तरह से ये नेम, सब कानूं, तो हर चीज़ का नेम, कानूं को समझना इनीगाई नाम तो ग्यान है, बाकि ग्यान क्या, ये नहीं होता, ये नहीं होता, तो कुछी नहीं होता, फिर तो भी नहीं होता, कुछ नहीं होता, फिर तो खेली खतम है ने सब, तो खेल का नेम होता है, खेल का सब टाइम, बाठ, सब वर्नन तो स्टीज का आएगा, तो अभी बैर करके बाप समझाते, चिले करते हैं, बचे अभी तुमारा ये अभी पूरा हो, तो मैं भी आता के सब का सहारा बनता हूं, एक ही, तो एक ही ताइम पर, और मैं सब का बनता हूं, ऐसा नहीं है, कोई दूसरे धर्मों का दूस ही होते हैं, तब वो आकर करके उनको कोई सहारा देता है, तो कहते हैं, इसने हमको सहारा दिया, तो सहारा तभी कहने में आता है, जब दुख में, या का कोई गरावट के सहारा देता है, तब कहेंगे ने सहारा, तो ऐसे टाइम को देने वाला एक ही परवात है, तो सब को द ये डिमने avons गते और पोबसितांगा जाने का मिलतंगा हुआ होग है युके वाहता सफापन के लिए वो तो और ही आत्मा को ऊहिष़ सेखिशके नीचे करते हैं। पवत्र आत्मा आती हैं। और उनों को नीचे ही चलना है। उन theinter- Delta- Hispanic, उन thege, Chinese Fellows and the जाने वाले हुए नहीं, पावन आते हैं, पतत बनते हैं, तो वो पावन से पतत बनते हैं, और बाप आकर करके पतत से पावन बनाते हैं, तो सहारा उसको कहेंगे, जो हमको नीचे से उचा बनाता है, इसलिए परमात्मा को कहेंगे, पतत से पावन करने वाला, तो वो पावन बनाते हैं, उसी समय जाते हैं, पीछे उनों को नीचे चलना ही है, तो सब जाते हैं, जो आती है, जो इस थापिक है, उन सहद सब को नीचे जाना है, तो उसका मतलब यह हो गया नहीं, कि जो आते हैं धर्म स्थाफिक उनको तो नीचे ले जाना होता है, जो जो चलना ही और हमारा बाप आते हैं तो नीचे वाली आत्मा को उपर खीुत ले जाता हैॉ तो हम पत्त से पावन बनाने वाला जो है, उनी के जो धर्म स्थापन करता है, हम उनी के धर्म स्थापन में आने वाले हैं, और दूसरे जो धर्म है, वो तो हाँ, पावन से फिर पत्त बनते हैं, तो ये फरक है, इसलिए हवारा धर्म, इस धर्म की जो है, वो परमात्मा ने क कई ये धर्म मैं च्ठापन करता हूं, कौन सा? जो पत्त से पावन बनते हैं, फिर पावन जनरेशन में शुक्ष भोगते हैं, और ये जो है, बाकी वो पावन आते हैं और नीशे चलते हैं, तो ये धर्म च्ठापन है, ये मन्शों का काम है, वो आत्मया करते, अपना धर्म ऐसा इस्थापन करते, तो उनों के धर्म इस्थापन में और प्रमात्मा के धर्म इस्थापन में रात और दिन का फरक है, क्योंकि वो अधर्म नाश करकर धर्म इस्थापन करती है, इसलिए एक धर्म एक राज रहती है, और वो जब भी आती है तो अच्छे नहीं है एक धरम एक बुद्धिश्ट अपना धरम इस्थापन करता है वो है धर्मों की विर्दि बाप आते हैं तो सब धर्मों काइन करके एक धरम इसको का जाता है फिर संसाख सुखी बनाता है तो इसके करतविय और मनिशों के करतविय में रात और दिन का फरक रहा शिले कहते हैं सब कात्म एक साहारा तो कैसे साहारा बनते हैं कि हम सब को इस माया की बॉंडेज से सब को छुराते हैं एक लिभ Import зभी से छुराते हैं सहारा, लिबरेटर तो एक ही है, क्राइस्ट को लिबरेटर नहीं जाएंगे, बुद्ध को लिबरेटर नहीं जाएंगे, वो तो औरी लेकर के साथ में आ, खुद भी निचे है, और दूसरों, जो साथ ही है, उनकी हा, तब को निचे ही जलना है, तो ये सबी चीजे बुई- तुद्धी में रखने की है, इसलिए परवात्मा का कर्तविये स्पेशल है, वो अपने आप करने वाला है, उसके कर्तविये को कोई मनश कर भी नहीं सकता है, और मनश के साथ उसकी भेट करी भी नहीं जा सकती है, मनशों की आपस में थोड़ी बहुत भेट चलते हैं, जैस दर्म स्थापिक भी अपने धर्म को स्थापन करने का पालना के लिए उन सब को चलना है, तो उनकी एक दो में से भेट हो सकती है, लेकिन परमात्मा का सब करतविये भिन्न, उनका पाटी भिन्न है, उनका धर्म स्थापन करने का तरिकावी भिन्न है, सब भिन्नता है, इसल सबसे न्यारा काम भी करता है, अलग, किसी से उसकी भेट में नहीं आती है, तो सबसे उसका न्यारा करतवे भी हैं, और फिर सब का प्यारा करतवे करते हैं, यानि सब के लिए जो बॉंडे से छूटने का, माया की बॉंडे से छूटने का प्यारा करतवी है, वो सब का करता है, लेकिन सब से न्यारा, ये काम कोई और नहीं कर सकता है, तो उसको न्यारा कहाई इसलिए जाता है, क्योंकि सब उसे न्यारा है, कोई से उसकी भेट नहीं करने में आ सकती है, उनका करतव ये सकती है, तुम्हरे एक काम निराले, ये गाते हैं, भक्ती कुमारे काम निराली है कौनसा काम उसका निराला है यह कि उसको माया की बॉंडे से छुराना तो उसके काम निराले दूसरे जो आकर के काम करते हैं वो और तरीके के काम है वो हमको यहां ले आते हैं इसमें यह हमको इसी दुखके संसार्थे छुराते हैं माया की बॉंडे से ले जाती, तो फ़रक हो गया ना, तो ये सभी चीज़े बहर काद कें बाप समझाते हैं, इसलिеля कैते हैं, मेरा काम निराला है परन्तु मेरा काम सब का प्यारा है, द शब का प्यारी, इसलिए सब मुझे याद करते हो नी, फिर भी, दर्मस्थापकी मुझे याद करते हैं वो भी आकर करके तुम लोगों को मेरी महमा सुनाती है पर्मात्मा ऐसा वैसा हा सब्देवो गुरु नानिक है तो उनके भी वानी में किसकी महमा है पर्मात्मा की महमा है तो सब जो भी दर्मस्थापकाई है उन्हें सब उन्हें पर्मात्मा की महमा की हैं और उसके करत वे थी कि उनका काम सर्थ तो मेरे खाली महमा करने से भी उसने अपना-पना धर्मिस्थापन किया उनका काम सर्थ मेरी महमा करना मेरी महमा से भी देखो उन्होंने कितना अपना धर्म स्थापने का ये काम कर लिया, लेकिन मैं खुद जो हूँ, वो आका करके काम करूँगा, तो कैसा काम करूँगा, फरकूंगा ने, तो इसलिए कहते हैं, देखो मेरा काम सती निराला, तो ये देखो अभी निराला काम जो करने वाला है नि, उसके हम डेरेक वन्सावली बनते हैं और उनके डिरेक्ट धर्म जो इस्थापन करता है उसी धर्म वाले हम बनते हैं तो अपना नशा कितना होना चाहिए हैं कोई कामन धर्म इस्थापिक के तरह से हमारा कोई धर्म की हमारा धर्म इस्थापन करने वाला कौन? स्यम परम्पिता पर्मात्मा World Almighty Authority तो हम उसी धर्म वाले है जो धर्म स्यम पर्मात्मा ने स्थापन किया है और वो आकत अपिक करती है इसलिए अपना धर्म का, अपने कर्म का अपने बनाने वाले का इतना फखरोना चाहिए है कि हमारे कर्म सबसे स्रेष हमारा धर्म सबसे स्रेष हमारे बनाने वाला सबसे, जो आई उचे में उचा उनकी तो भेटी क्या करे है, आई उचा उचा आई ही है तो ये सबी चीजें बुद्धी में रहने की है इसलिए अभी बाप चहते हैं बचे अभी तुमारे धर्म का सबसे, देखो तुमारा धर्म पुज्य है, पुजन्य है, देवी देवताइम, वो धर्म, जिसके भी देखो यादगार चित्र सामने है, God and Goddesses, अंग्रेजी में वाले अंग्रेज वाले भी इनों को God, इसके चित्र पुराने पुराने बड़े इसी तरह से यह जैसे ज़ार होता है ज़ार में बढ़ता जाता है, जो जर है, जर का आई हूँ अगर ज़ार में गिनेंगे, लास्ट तक भी कहेंगे जर को पैदा हुए बहुत टाइम हुआ, तो इसकी एज बहुत हुई जार में, और यह डार का ताइम थोड़ा कम रहा, लास्ट है और खतम होना है तो जहार में भी नंम्बर वार जर की आयू, कामी की उस्से कम टारी की उसे तो चोटी कहींगे तो इसका खतम होंगे इसी पर यह मन कर चलता है, तो यह सभी बातों को समझने का है कि आत्मा में अपना कैसा पाड है, जो शुरू होता है फिर पुरा होता है, फिर पुरा हो करके फिर वैसा ही शुरू होंगा, ऐसे नहीं चलता चलेंगा, जो चीज शुरू हुई है, उसकी इंद जरूर चाहिए, ये भी एक समझने की बात है, जिसको कहा है, अगर शुरूरात है, तो उसकी इंद जरूर है, तो समझना चाहिए, इ इस नॉटिक का खेल का पार्ट का शुरुrence है बाकि ये कभी शुरु वाझ कभी पूरा हुआ यह अनाधि पाउस यह उसका कोई ुछ question भी उठे, नहीं, अनाजी है, उसके लिए कहेंगे अनाजी, इसका कोई आदंत नहीं है, वाकि यह खेल का, पाट का, पहले कौन थे पाट धारी, एक्ट रस, वो एक्टर्स का नमबर वार खेल का है, पहले यह देवी देवता है, पीछे फिर दूसरे दौसरे धरण, यह समी बहर करकर, बाप देको ऐसी चक्कर में है पहला देवी देवता है, तो दौसरे धरणको यह है एक ही धरम है, अभी जब यह by चुरू होता थो सारी वर्ल्ड में एक ही आधिसनातनी देवी देटा, ये golden and silver side में एक ही धरम है, देवी देटा, तो जब ये देवी देटा धरम है, तो एक धरम, एक राज सारी वर्ल्ड में, उसी time पर दूसरा कोई धरम नहीं है, पीछे ये नमबर वाज, दूसरे धरम आती है, धरम शास्त्र भी दिया है, हर एक अपना अपना दे, वो शास्त्र उनके पीछे शुरू होती है, जब धरम का अधा भाग हर एका चलता है, उसका golden silver पूरा होता है, तो उनके भी कापरेज में, यानि जब तुरा आप बीच काटा है, पीछे उनका चलता है, शास्त्र, गृंत, भाइ बल्या, जो भी उनके भक्ती मार्का है, वो पीछे चलती है, पीछे फिर वो multiplication भी हो की है, तरशी तरीके से सबका फिरेंट एक सा, तो ये सबी चीज़े को बहुत अच्छी तरह से समझना है, ये चक्कर, उद्धी में भूमने का, बाबा कहते हैं स्वध दर्षन, च शीनली, अभी हम फिर अपनी जगा पर आ रहे हैं, फिर अपनी सीप पकरनी है, तो इसलिए कहते हैं, तो चकर पढ़ेंगा, तो अपनी सीप याद आएंगी, कि हम इसी सीप से गिड़े थे, अभी अपनी सीप फिर पकरते हैं, तो चकर पढ़ेंगा, तो याद आएंगा, तो फिराओ, इसी को कहते हैं, सरा दिन गुद्धी में ये चक्कर फिराते रहो, तो तुमारे इस्वादर्शन चक्कर से पाक अस्वाविकार नाश होंगे, तबी तौ आ रहेंगे ने, हमारी सीट उची है, हमारी सीट उची है, रिगार कटेंगे, तो अपनी position, seat को यार करना है, तो इसको बाबा कहते हैं, चक्कर घुमा, आदू पत्र में बना हुआ, अब एज है। पत्र में इसा पत्र में पचार कीよろしく है। कि चार बाल गोरु बत्थर कि या? यह इसा जातीज प्ट् achar का बना हुआ पत्थर में पत्थर। थे पत्थरों में बत्थर। नम्ाहर का दुक मतंद पत्थर। करते हैं जब गणेश पूजन या कोई ऑिन बसा निकालते हैं पहले पूजन को आरह meowं में आा ज़िता है यहां पूजन को अरभ में तो यह स्वास्तिक हो और daha का हिशाब है उसे भाग को छोटाइ छोटाइ करते जाते हैं लग rapedakti को एक्वल है यह ऑब चारी रग को जानती है इसलिए यह है इनका मेहत्व बहुत है बावास सनाती है वो जगनात पता नहीं कहां उसके बनाते है फिर उसका चार भाग रखते हैं आपे हो जाता है वो तो ऐसे भक्ति मार की भावना है ना तो है चार भाग का यह है, फोर एपक्स, है इसका मैतव, तो यह बातें अभी अपन सब जानते हैं, यह चक्कर बहुत रखते हैं, अपिदेव अपने यह भी जो गवर्मेंट का है, उसमें भी नीचे यह चक्कर है, ना, है चकर, बदो बजाए चकर का, वो समझते हैं, जानते हैं, वो उसने बिचारे के गांदी जी ने वो चकर का रास्तों समझाए ने तो चकर लगा लिए, है तो, गीता की बात यह है, कि चकर यह शारा, वो चकर बिचारे तो उसने तो सारी बातें सुराज वगेर, यह सब अहांशा, यह सभी बातों को उस तरीके ले गए बैट करके आहांशा समझा भी हत्यार पमाँ से नहीं लाना, बागी प्रिकेटिंग, बुखरता, सत्याग्र, इनी से राज लेना है, तो उसने पर आहांशा को इसी तरीके से लिया, वो चकर को फिर चर्खा में लिया, तो उसने घर-घर में चर्खा फिर आओ, घर-घर में बनाते हैं, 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 फिर हम कहां जाते हैं वो अभी चक्रपूरा करके आए हैं और उसी से अभी अपना वो जगा पकरने की है इसी कर्म स्रेष्ट से तो बातें ऐसी हैं लेकिन बातों को आ ले गए हैं दूसे दूसे तरह से अभी बैर करके बाप समझाती हैं तो अभी सब बुद्धी में आती हैं अभी बुद्धी में लेकर करके अभी फिरू ऐसे अपने कर्म को बनाना है तो ये सबी बातें अभी अच्छी तरह से बुद्धी में रखते जाओ इसमें मुझना नहीं है किसी को समझाने करने के लिए भी पर समझाने के समय में भी कुछ नए होको, कभी भी कोई ऐसी बाते नहीं है, चर्खा, चकर यह बाते बाते शमझाएंगे, मुझे जाएँगा. पहली पहली बात तो सब को बाप का परिखंद think is तुम कौन है तुम्हारा पिता का हुन है kamu आत्मा आत्मा का पिता कोण तो बाप से तो गुद्धी लगे जिससे कपनेक्शन कट हुआ उससे तो पहले कंशन है फिर इससे कंशन से पर सभी बातें आप समस्ताज जाएंगा इसलिए पहले पहले किसको बहुत करके ये चक्कर और चर्खा और ये सभी चीजे सुनाएंगे तो मधा खराब हो जाएंगा इसलिए कभी भी नहीं हो कोई इस बातों में कोई टूमच बातों में ने कोई कोईस्टन भी करे ना, तो पहले ये बात समझो, तुमको बाप से वर्षा लेना है, तुमको अपना जीवन बनाना है, या यह बैर करके बातें कहेंगे, जनावरों की आत्मा कहां रहती है, जनावर कैसे बनते हैं, कहीं के कोईस्टन उलते, उठा लेते हैं तो उन्हों क मैमिश की गती प्फुछना, उनकी क्या होती है। जनावर की बाते पीछेए दियरे गती से सब की गती होगी usted मैमिश के इसे सब कर सकती होगी तो तेरे पीछे सब कर यहाँ of मैमिश की अपने आर्सप्षैOFF वो बिचारे राजियों के महल में पल्लते हैं ऐसे नहीं भी हम फ़ालों कży kब महल घर आ रहे हैं यह एस भी कुण्ट करने किपा है कि उसने क्या करम किया है कोई तो लाठी है आतें घर में तो मारू लाठी निकालते हैं तो कोई तो बिचारय से पर इसके क्या गर्म की गति है और ज़ीया ंचारी में परशें देशे का सूपल आज इसे इसे कीशन ऊज़ती है है, जितना मनश पूरुचा होता है तो उनका भी फिर अपना-पना है इसलिए हिसाब किताब देखो, कुत्ते-कुत्ते में भी अपना लड़ते करते हैं, ये अपना पर उसकी केटगरी जो है ना वो अलग है, वो अपनी केटगरी में अपने कर्म का हिसाब का खाता है लेकिन मनश की केटगरी अलग है ये समझना है ऐसे नहीं मनश से जनावर की कोई भेट करनी है जनावर की जनावर में भी अपना हिसाब किताब का खाता चलता वो बात अलग है बाकी मनश की केटगरी और जनावर की केटगरी को मिलाना तो नहीं ने, ये केटगरी अलग, वो केटगरी अलग, उसको अलग तो करो पहले, हाँ, तो ऐसे नहीं है, मिलाना है, कि हम कुछ है, ये अच्छा करम किया, वो मनिशे से भेट की बात नहीं, हाँ, जनावर अपने अपस में, उनका भी कोई हिसाब किताब अपना चलता होगा है, तो ये जनावरों का हिसाब हुआ नहीं, हम कोई जनावर फोरी बनना है, हाँ, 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 अमको दो मनिशे की गती क्या है, उसको समझना अपने गती को पकरना है, गती स्वासत गती को, तो हमको दो वो कोई ऐसा कोई question wrong way का उठा ले वें, तो कहे ना भाई, नी बात में तुम्हारा क्या जाता है, तुमको अपना जीवन बना, तुमको अपना सुक्षान्ती जाहिए न, कि जनावरों के सुक्षान्ती का ख्याल है, तुमको अपना तु सुक्ही बनेगा, जनावर अपने आप बनेगे, बाकी तु समझते हैं, इनके उपर दया करके, इनको बनाने से मैं बनूगा, उसका दया हमारे पर आएगी, नहीं तुमको अपने पर कर, तो तेरी दया सब के उपर जाएगी, ऐसी ये बिचारे कही पश्यों की, कही किटियों की, शेवा करते हैं, कि उनकी दया हम को मिलेगी, पर तु तू बन, तो तेरी दया सब विचारों को मिल जाएगी, तेरे ही कृपा से सब विचारे हरे भरे हो जाएगी, जनावर, पकी, पशू, जर, चेतन, विरख्यादी सब हरे भरे, अभी देखो विरख्यादियों में भी ताकत नहीं है, फल, फूल, अनाज बगिरह सब बिचारे सब देते भी हैं पर तो देखो वो ताकत नहीं है पिछे सब में बलाएंगा यह तता आधी में तुम्हारे बलसे सब में है इसलिए तू अपने पर दया कर तो सब के उपर दया तेरी हो जाएंगी अटोमेटिक गश्चारे वी तू अझाटन के उपर ऐसे करें गश्चारे नहीं यह कर दया दया का मतलब भी है अपने को मनिशर बनाने का रास्ता दी तो मनिश का सब फर्णिचर होता है किस के लिए है, मनश के लिए है, तो ये भी संसार मनश के लिए है, काना पी न, ये सब शोबा, जैसे घर में नहीं रखते हैं, बहुत रखते हैं, जो दादा ये घर में है, कुते बिली ये सब बना के रखते हैं, जो शोबा रखते हैं, तो ये भी हमारे संसार में शोबा है, ये चीजों का, पर अंतु है किसके लिए, मनिश के लिए, मुख्य मनिश है ना, तो ये समझो, फढ़नीचर है, सज्जावत है, तो मनिश अच्छा हो जाएगा, तो उसके घर की सज्जावत अच्छी हो जाएगी, और मनिश गिरता है, तो उसके घर की सज्जावत गिरती है, तो अभी पहले सजावट को बनाना है या मनुष को बनाना है धनी को बनना है पहले तो धनी बनेगा तो अपने आप उसके लिए मकान अच्छा बनेगा मकान अच्छे के लिए अच्छा फ़र्मिशर बनेगा सब अच्छा होंगा तो पहले जिसको बनना उनको बनने का पुर्शाथ रखना चाहिए तो पहली कोशिश करनी है अपने को इसलिए बाब गयते हैं पहला आत्मा मुख्ये, शरीर से भी पहली मुख्य आत्मा आत्मा बनेगी तब शरीर बनेगा ऐसे नहीं शरीर बनेगा तब आत्मा बनेगी नहीं शरीर पीछे कर्म किस कर्म के आधार से शरीर बनता है आत्मा के तो में तो आत्मा है और आत्मा को कौन बनाएंगा पर्मा आत्मा तो इसलिए उसको जानना परता है तो बनाने वाला उस को न जानेगे तो हम बनेगे कहां से उसको भी जानना परते हैं, तो आत्मा को और परमपिता प्रमात्मा को भूआ teї elly को तुशा भूइ समझना परता है जब रूड़ाँ की बनाने वाले के connection में आएंगे वो कहते है कुछा है याद करो, अगर हम समझें क्यों याद करें तो सब पता लगेंगा इस case करने से हम बनेंगे हमारे को उसे ताकत मिलेंगी बल मिलेंगा तो जब हम जानेंगे तब तो temptation रहेंगी न तो इसके लिए उसका घ्यान जरूर चाहिए तो हमको अपने बनने के लिए ये बातें जाननी परती हैं जान करकर करके उससे connection जो ना परता है और जोर करकर करके उससे अपना बन लेना परता है तब ही तो हम तो की बनेंगे तो ये तो सभी बातें एक दो के संबंध में है तो इसी सभी जो संबंध की बातें हैं वो समझने की हैं बाकी संबंद कि ये सभी वो भी नटशेल में क्यों आप लोग पुराने हो, दस बरस के अत्वाक कुछ अभी आए हो, अच्छे समझते हो, तो उनों को समझाया जाता है कि बाई चलो ये सभी कैसा है, मनश मुख्य है उसके साथ सभी का पर connection है, समझाने में आता है, लेकर बि इतनी बातों में ले जाना है, जबी वो समझ आएंगे, बुद्धी स्वच जितनी होती जाएगी अपने आप बातें समझ में आती जाएगी, क्योंकि स्वच बुद्धी में ये बैठेंगा, जिसकी बुद्धी स्वच नहीं है उसमें ये knowledge भी है, knowledge है बहुत उज का, knowledgeful का जो knowledgeful God है, उसका knowledge है, तो उसका knowledge कोई ऐसी जैसी मुद्धी में नहीं, बहुत आते हैं पत्तों को बिठा करके पावन बनाने के लिए, करदू बत्त भी जो उनके बच्चे बनेंगे न, जो उनके बनेंगे, उनों को, तो उनों को कहते हैं, बैठेंगे, जो मेरे बनेंगे तो कभी बैठेंगे नहीं, तो मेरे बनेंगे, तो ऐसी पत्त आत्मा भी ऐसे ज्ञान से पावन बनती हैं, तो इसलिए कैसे पहले मेरे तो बनो, मेरे में तो पहले विश्वास रखो, तो विश्वास ही नहोंगा, तो फिर मेरे से प्रापती क्या करेंगे, इसलिए कैसे मे भी उनती करनी है और दूसरों की भी उनती करनी है तब फिर हां करनी है दूसरों की ऐसे भी नहीं ये भी दान करना है दूसरों की शेवा करने से शेवा कफल होता है ने मनुशी ये क्यों जनता शेवा करते है ये कुछ रोगियों की शेवा गरिबों की शेवा क्यों करते है श तो ये भी हमारी शेवा का भी अपने में होना चाहिए, कि दूसरों को ये सच्चा मारिज बतलाएं, सच्चा रास्ता दें, तो ये शेवा सबसे स्थ्रेश्ट है, तो ये शेवा करने का भी शौंक होना चाहिए, क्योंकि शेवा का फल है, इसे मिलता है, एक अपना पुर्श तो ऐसा बनने के लिए पुशार्ट रखने का ही चाहिए और आएंगा आएंगा जिसको जो चीज मिलती है दिल में आएंगा कि दूसरे को दें अच्छी है बिचार दुखी है ये.. हम तो जानते हैं सारी दुखी है ब wiemले को इकदराम यातनों को सुखी समझे हम जानते हैं कि aconteceu महले को सुख्या कहा पता ही है ये बिचारा घुपा कहते हैं क्चते होता है उस fazendo behavior यह समझता है अपने मुख से उनका एकी खून allows बार तो निँगे हैं टो होते का अपने मुख से औनका ही खून निकलता है तो वह समझता हुम को हड़ी मिल्य Ale prefer मिला है उसमें है कुछ नहीं, उसमें होता हुमना इतर्फनी का चिश्थे हुमना इतरु दःति पर कुछ तुछ नहीं है, तो यह वी कुछ नहीं है, इसमें कर्तें, अांविक रही है और बहुता है, है उसको उसी से छुराना, हम जो देखते हैं कि वो अपना हानी कर रहा है, उनको पता नहीं लगता है, वो हानी में खुश है, वो समस्थे भ़िस सुखी है रिज है गोई दरकार में है थो हमको बहले उससि समय वह थोरे देखो कही पेशंट होते हैं, दाप्र करनें से अपरेशन से डरते हैं तो डाक्टर तो जान सारे बिचारे की लाइफ चली जाएगी, तो वो किसी ने किसी तरीके से उनका जो अच्छे होते हैं तो कोशिश रखेंगे, तो नहीं बिचारा इसकी जान छूट जाए, तो उसमें डाना मा भी होती है ना, बच्चे को कड़ी दवा पलाते हैं तो बच तो हमारा काम है कोई नहीं दवाई लेते हैं तो भी हाँ, जैसे मा होती है तो कहेंगे नहीं इस बच्चे का इसमें कल्यान है, तो हम कोशिश करनी चाहिए, उसमें देवमान होना चाहिए हां, वो बच्चा होते हैं नहीं लात्मी मारेंगा हां, होते हैं मां पलाते हैं तो करेंगा ऐसा ऐसा नहीं लाइब लगाएंगे कोई हां कोई ऐसे भी करेंगे कोई गाली भी देंगे तो हम को वो इंसल्ट नहीं समझनी चाहिए हम सब्सक्राइब पर ऐसे मी नहीं किसको जाकर नाप पक्रकर दियो समझती एक पाहसे हैं दरते हैं झालरा करते हैं कोई ऐसे करते हैं उसमें दो हमारा क्म है जैसे माँ होती है, देखा है कभी है, आपका बच्चे होंगे ना, तो पहले इसको थोड़ा है, ऐसा लगता है, पर तो यह उठाने जैसा है, तो इसको थोड़ा तरीके से देना जाए, तो कैसे सिर्फकार भी नहीं करा, ऐसे भी नहीं है, कि ऐसे को दियो जो ग्यान का तुर पर दोष पर तेरे सिर्फ पर चरेंगा, तो तुर्फकार भी नहीं कराना है, और देना भी है, यह युक्ती से चलना है, हम जहां, तो दोनों बातों को समझना है, यह दोनों बातों की खबरदारी है, ऐसे भी नहीं देवमान में अपने को डरना है, अपने को भी देवमान में नहीं डरना है और फिर तो श्कार भी नहीं कराना है दोनों बातों को संबल करके सर्विस में रहना है चलना है तो यह सबी चीजें समझते अपना बनाते और पुर्शारत करते चलना है इनको कहेंगे पुर्शारती कि इसा नहीं हैं बद मेरा आर पर्मा और माने मेर्ड। उतने समस्च भी से नहीं हो सब इसा समगते इसे Lakini क्या बद्बड़ेन को बेर जाओं। जिस मेरे का मこれद आत्म läuft किष आने के समध जैए वोगों सत्पूर आप regen कोछीति गयां है अपनाइन भाड़ों होगया है इसको पूरा मिलआ है तो समझे तिह Yes हो गया है तो यह मिसाल आप लोगों में भी होगया लेकन नहीं पूरा हो गया हूँ है बहुत तो यह सभी बातों को समझ करके अपना पुर्शात रखने का है। तो ऐसे ऐसे रखते रहेगे और शौक भी रखते रहेगे, अपना जीवन भी अच्छा करेगे, दूसरों का अच्छा करेगे, तो जरूर है दूसरों की आशिरवाद मिलेंगी, जो बनेगा जिसको सुख मिलेंगा, जीवो आप लोगों को शान्ती सुख जीवन में आया है, तो आटोमेटिक, निकलतान पर देखो हवालें जीवन कौन बनाने वाला है, तो उसके प्रती आटोमेटिक हमारी शुब इच्छाएं, अथ्वा शुब भावनाएं उठती है, यह आटोमेटिक होता ही है, तो यह भी चीज ऐसी है, जितना जितना हम दूसरों को बनाएंग लिएा कृपा यह अपक ऐसे प्रेडिका गृ göra करेंगें, बुरी यह रहता हम से तो इसका कहता है, एक भगतिमार को तो हम सेमेटिक होता चुब जे ख़ए लोगता है, यह रहरोंकि कि आटोमेटिक होता है सब को ऐसा ऐसा करता था वो खुश होते थे वह ऐसा किया पर दो ये एक रवाज भक्ती मारे था वास्ता करके जो अच्छे करम करते हैं वो करते ही पाते ही हैं उसको आर्टोमेटिक ब्लेश होती ही है पर ये कामन चल गया है ने तो इसमें बहुत मनिश ठहर गए है तो समझेंगे ऐसे करेंगे तो हमारा कुछ बले भक्ती की भावना अनुसाथ जबी पत्थर से भी कुछ मिल जाता है तो कोई ऐसा करेंगा मनिश तो मनिश से भी कुछ हो सकता है पर दो अलब काल के लिए बलेश के आया पोप कोई रोगी को ऐसा कि आउसका रोग तो ठीक हो गया तो समझेंगे कि भाई नहीं देखो इसके हाँ ऐसे करने सिवा यह उई अलब काल की भावना उसकी भावना रही नहीं भावना रखी उसको पिर भावना का रिटर्न कुछ मिल भी जाए और दो अलब काल नहीं फिर कोई रोग होगा फिर कुछ और बात होगी फिर क्या हुआ बला क्या हुआ चलो थोड़े समय के लिए शफावी और और कोई बीमारी हो जाएंगी या कोई और बात होगी फिर ये तो है हम सदा के लिए इसी बातों से छूटने का यतन लेते हैं इसलिए उसको अलब काल ये सदा काल ये है फरक इस बातों को समझ कर करके और अपना पुर्शारत आगिर करने का तो ऐसे पुर्शारत ने लगे रहना है इसको कहेंगे पुर्शारत बागी खाली ये ज्ञान अभी बुद्धी में आया बस रहा नहीं है, अभी घर को बैठ गयाना है बस हम ज्ञा नहीं, अभी हम भी 28 वरसे समझते रहते हैं, जरू कोई पर आई हैं, दिन अभी दिन, रोज तभी परते हैं, तो अभी 30 वरसे सुना है, क्या उग ज्ञान नही करना, ये भी रोज का अच्छा है, इसे बुद्धी रिफ्रेश होती है, और फिर इसमें बुद्धी अच्छी चलती है, तो फिर फाल्टू संकलप इधर उधर के नहीं, और अपने कर्मों के उपर भी अच्छे संकलप रहते हैं, तो कर्म भी अच्छे हैं, कर्म अच्छे तो भी अच्छे हैं, तो सब में अच्छे-च्छे होते चलते हैं, ये help है है, तो इसी help को पकरते चलना चलिए, ऐसा है अभी हम, हमको help की दरकार नहीं है, हम अपने हैं, चलेंगे 10 दें बैट के देखो गर में, क्या हाल हो जाता है, वो फोप हो जाएंगा, soda water, वो soda water हो था आता भी जलगी है, फेस हो जाता है, तो चराएंगा एक दफ, पर सोड़ावाटर खोलेगा, पानी हो जाएंगा एक दफ, तो जो नशा चराएं नहीं, पर पानी हो जाएंगा एक दफ, तो जो कहेंगे सोड़ावाटर, तो ऐसा तो नहीं है, सोड़ावाटर वाला नशा नही अच्छा, बोलते नहीं है, चिट-चिट अच्छी लगती है, तो याद करेंगी न, बुलता नहीं जाएंगी, तुम से नाराज तो नहीं होती हो, क्या नाराज होंगे, अभी नाराजी के उपर राजी करने वाला मिला, अभी उनके उपर नाराज रहें, तो कहां जाएंगे, इधर के रहेंगे, कोई ठीकाना नहीं हो, इसलिए जिसका ठीकाना है, जिस ठीकाने देने वाला है, उसको तो पकर रखो, और पकर रखो का बतलब तो इसके उपर हम नाराज रहें, यह पकाजा नहीं है, हम इसके उपर राजी रहें, वो तब ही है पक्रा हुआ, यह कौन है, यह भी तो उनका संतान है, तो ऐसे नहीं है, इसके उपर हम नाराज है, उसके उपर फोड़ी नाराज है, ऐसे ठक भी बहुत है, यहां, चलते हैं हो समय से हम इसके उपर नाराज है ना वो तो हम पक्रा रखा है उसको तो हम याद करते हैं याद ही नहीं है इसके उपर नाराज हो तो अंडरस्टुड यह शो नाराजगी शो उसके उपर नाराज है यह आ क्योंकि अगर वो याद होता तो इसके उपर नाराज ही इसके उपर एक दो गाली दी, ना, हम इसके उपर नारासी, इसके उपर ही हम राजी हैं, तो अंदर्स्टूड Byteca, तॉ उसकी याद हम को से फताल गेगा, ऐसा नहीं है कि इसे उपर अम नाराज हैं लेकिन इसके उपर आम रादियां बहुत है यहां इँटपते हां अपने को, समझने है कि क्या है पाते हैंब मृट तो ऐशे कही सबसे हम बाबा से थोरे रूटते हैंज अब दाrtie से रूटते हैं नहीं हम रहा ते किनाम फो किस का लेगा नहीं जरुपए चैते हैं हम भीखे और एक सिंदी पाग कर आ तो कहते है कव लड़की को चीथे गी बऑु ठीसे लगे है तो कहते है तेने का वा ते कहेगा बऑु सीथाे नहीं सुन सब्सक्ति भह नहीं सुन सके, उसको दे अबमान है, अपनी लगकी है, तो उसको तो थोरा खुछ भी लगा उसका बाद, तो कहाते है को लगकी को, चीखे लिभा हो, ऐसे कहां आते हैं तो, अच्छा, कुष्मि है, छलना है, अच्छा ऑ तोली, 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 तोली देकें मामा से तुमको अट radically सुना, ममा की हाइचा कि ममा ने दिया है। अच्छा ऩभी किसीने तोल नहीं खिला, वाकी सोरस दे नहीं देश Southwestered अच्छा ये गोपिनाद, देखना, हाथ उठाते हो, ये हाथ कहा उठाया, जर्मिराज की दर्वार में खरा हो गिया तेरा, तेरा बाबा कहेंगा तुई था ना, हाथ उठाया था, ठीक है ना, चलना है, निभाना है, आओ मेदान पर, अभी तो जोरू से मिले हो, ज्ञान के हृचा ये भाद, हाथ रख, रख, ई खरिता है था, हपी पीठे, ये बाद बॉलना राथ, और ना, भाद बोलना है, अप ना, तुमको की बोले, उर तू उनका हो जाएं तो, रूरो को आपना बनाएगा उपनाए उपनाएंगा उसको, तू नहीं बनेंगा उपनेगा, उ अगरत करेंगा कुछ अपना कम दोली तो फिर इसकी responsibility हो जाएंगी वह तु दिखाई अच्छा परता है अब भी कही चाहँ आटनुछा दिखाई अच्छा परता है हमधवान है थोड़ा हमध का रखता जरी रखता जरी रखता खिला आपके तुल से है कि आपको बता लगा है मैं कौन हूँ अब माई अब भाई अब भी वो है माई कौन हमाब माईजा माई हो श्यूबा का बच्चा अब भाई हो श्यूबा का बच्चा अब भाई हो श्यूबा का बच्चा और सच्चा बच्चा बच्चा मींस सच्चा, पक्का, कच्चा नहीं, शाबेश, शाबेश, ऐसे अगर निकलते रहे, देखो एक भी निकले, ऐसे और निकले सच्चे है, तो कहेंगे नहीं, अच्चा, अभी देखेंगे, मम्मा आई है, उसके बाप जो आया है, देखो हमारे ये शाम सुन्दर, औ जो जो है, कितने नाम लें ये, राजपूत, और भी है, देखो, ये हमारा भी आता है, इसका क्या नाम था, लक्षमान, लक्षमान, तो दागी कु नाम याद रखती है, तुमको अपने स्टुदेंट का नाम जाने रहे, आप रोस बोलती है, ने, ये नच्च्च्वाना है पर्लेशी, तुम बुलाओ, बोलो, बटली-बोली चलाओ, खात्री करो, अच्च्च्वाना को अनसे, तुम पता तो चले सकी कां है? इतना तो लेना से ही समाल भी चको ना समाल में इसर के काम के से से ने हमारे पीछे बिचारों को इधर उधर कर दो अच्छी है आपकी दादी और ये भी दादी है दादी संदरी अच्छी है न ये भी दादी ये दादा ये सब अच्छी को अथा नहीं तो कहाने इतना वैज ये है है। ये आप लोगों के प्रेम में हम फस गए पंदी आप की पर जाए ये हैं अधा की पर जाए paper अरे किसी पर जाए बाबा की है भर बाबा के हैं, आप भी उसके है, तो फिर हमारा क्या है, आप खुद ही उसके है अब आपके तो रखाएं लगए ये गोफिना और दजे भी लगाते हैं? निमट कोई बनते हैं, लेकिन है तो सब बाबा ना? ऐसे है पड़ा ही तो पड़ा की है है अच्छा दविल अच्छा प्रवर के पागी ते यह खुश मिजाद बच्चा है मिजाद इसका खुश अच्छा है ऐसे अच्छे बच्चे रेच कर सकते फिर आना मदुबन जोरू को ले करके आना फिर इसको बना करके फिर कहना ममा लेक हम जीपे खुशा है ऐसा करके दिखाना ममा जीपे खुशा है बादरो करके आप अग और कपूछ पावस्तर रहरे हैं जीपे खँशा है जाबे आएंगे, माया थुरा करती है विजन आएंगे तो उसकी पर्वान नहीं जो खड़े है न अच्छे वो कहने अरे इनको तो अभी समझ लिया है अभी इसको ठीक करके रहना है पिर भी कोई मुश्कल पड़े कोई ऐसी जिपिक है चिठी डालना तो राय लेना तो उसमें तुब को सब डिरेक्शन से सब के लिए है इस एक के लिए नहीं कोई भी बात में मुझो चिठी पत्र और चिठी पत्र हफते में लिखना ही चाहिए ओके है तो पता चलेंगे बच्चे जीते हैं चल रहे हैं तो कुछ कनेक्शन में आना चाहिए न आपको अगर बच्चे का पत्र ना आवे तो ना फिकर हो जावे कितना जनुआ चिठी ने पता नहीं क्या है हो जाए तो यह भी देखो आप इसके बच्चे हुआ तो बहुत पिढ़िया बच्चे हो ना अपने को पिढ़िया समझते हो ना पर नशा रखो तो आप लोगों किसना चिंता रहती हैं कि बच्चे जीते हैं पता नहीं कोई माया तो नहीं है दादी ने कर दो कर दो कर दो